ठीक है जी। अ, तो इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि single value, singular value decomposition क्या होती है और किस तरीके से हम इसे यूटिलाइज करते हैं। आपने ऑलरेडी इसको यूज़ किया है पीसीए के अंदर, अब सिर्फ मैंने आपको बताना है कि आपने किस तरीके से उसको यूटिलाइज किया है पीसीए के अंदर और किस तरीके से SVD जो है वो इम्पोर्टेंट होता है पीसीए या डायमेंशनलिटी रिडक्शन के लिए। मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ आप लोगों के साथ। ये स्क्रीन आपको नज़र आ रही होगी, राइट? ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो इसको Singular Value Decomposition बोला जाता है SVD को, और SVD जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपका Machine Learning के अंदर, और किस किस्म के Machine Learning के अंदर वो अभी हम देखते हैं। सबसे पहले तो Singular Value Decomposition का मतलब ये होता है कि आप एक लीनियर अलजेब्रिक मेथड को यूज करके एक मैट्रिक्स को डीकम्पोज करते हैं इनटू अ लीनियर फ्रैक्शन। ठीक है, मतलब इसकी एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। बेसिकली Singular Value Decomposition ये टेक्निक है। किस चीज़ की टेक्निक है आपको पता है ऑलरेडी। हम डायमेंशनलिटी रिडक्शन कर रहे हैं इसे, फर्स्ट थिंग, ठीक है। और दूसरा ये ऑब्वियसली आपको पता है ऑलरेडी कि ये एक अनसुपरवाइज Machine Learning की कैटेगरी है, राइट। तो मैं यहाँ पे अनसुपरवाइज भी लिख देता हूँ, एमएल की कैटेगरी है। ये डेटा को कंप्रेस करने के लिए भी यूज होती है, डेटा कंप्रेशन के लिए। कंप्रेशन क्या होता है डेटा का, या डेटा को कंप्रेस करना क्या होता है, मतलब डेटा आपका बहुत ज़्यादा डायमेंशन में मौजूद है, छब्बीस सत्ताईस डायमेंशन में, आप उसको उठा के टू डी या वन डी के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं, जैसे पीसीए वगैरह करते हैं, वो भी डेटा कंप्रेस कर देते हैं, यानी कि आपका पूरे का पूरा डेटा आपको एक सिंगल पीसी या दो पीसी के दरमियान में नजर आता है। इसी तरह Singular Value Decomposition क्या होती है कि एक लाइन के ऊपर आपका डेटा आ जाता है, तो डेटा को ये कंप्रेस कर देते हैं। इसका एक और फंक्शन ये भी है कि ये नॉइज को रिड्यूस करता है, नॉइज रिडक्शन, यानी कि आउटलायर्स वगैरह को रिमूव करने के लिए। अब इसके अलावा SVD को आप फिल्टरिंग टेक्निक भी बोलते हैं।
For what? For features. इसका मतलब क्या हुआ कि जब आप SVD को यूज करते हैं तो आपको पता चल जाता है कौन सा फीचर कितना इंपॉर्टेंट है और कितनी फॉर एग्जांपल, अ, उसका वेट है आने वाली चीज़ों के ऊपर या एल्गोरिथम के ऊपर। तो Singular Value Decomposition जो है वो किस तरीके से काम करती है उसको देखते हैं और उसकी डेफिनेशन में देखते हैं, ठीक है। SVD जो है बेसिकली अगर इसको डिफाइन किया जाए, आप लोगों ने खुद भी इसकी डेफिनेशन देखी होगी, अगर नहीं देखी तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। SVD ये एक linear algebra का मेथड है, अ लीनियर अल्जेब्रिक मेथड मैं बोलूंगा या अलजेब्रा का मेथड आप बोल दें, ठीक है। जो क्या करता है, पहला हो गया linear algebra का मेथड, दूसरा डीकम्पोजिस, डिकम्पोज करना होता है बड़ी चीजों को छोटी चीजों में तोड़ना, ठीक है। डिकम्पोजेस अ मैट्रिक्स कितने में, थ्री मैट्रिक्सेस, मैट्रिसेस में, इनटू थ्री मैट्रिसेस, यानी कि एक जो बड़ा मैट्रिक्स है उसको तीन मैट्रिसेस में तोड़ देता है। मैट्रिसेस क्या होते हैं, जब भी आपके पास कोई डेटा होता है ना, आप उसके ऊपर जब एनालिसिस करते हैं तो बेसिकली आप उसके मैट्रिक्स के साथ डील कर रहे हैं। मैं एक मिसाल इसकी देता हूँ कि आपके पास एक फीचर है टू फोर थ्री, दूसरा फीचर होगा फोर फाइव सिक्स, तीसरा फीचर होगा ten twelve fifteen, so on and so forth. तो अगर आप देखें तो आपका डेटा जो है एक मैट्रिक्स के अंदर ही नहीं आ रहा होता। अगर आप गौर करें, यहाँ पे नंबर ऑफ सैंपल्स होते हैं, यहाँ पे आपका वेरिएबल हो गया एंड सो ऑन सो फोर्थ। तो उसी मैट्रिक्स को अगर देखें तो उस मैट्रिक्स को अगर हमने डीकम्पोज करना हो, इसका मतलब ये है कि पूरे का पूरा मैट्रिक्स आप अगर तोड़ के Singular Value Decomposition के थ्रू उसे तोड़ें तो आपके पास तीन मैट्रिक्स बनेंगे, ठीक है। इसमें से जो दो होंगे वो होंगे ऑर्थोगोनल मैट्रिक्सेस, ऑर्थोगोनल, ठीक है, ऑर्थोगोनल भी इसको बोल देते हैं, मैं इसको ऑर्थोगोनल बोलता हूँ। तो इसमें से जो दो होंगे, टू आर ऑर्थोगोनल या ऑर्थोगोनल बोल सकते हैं, ठीक है। और बाकी जो एक बचता है वो हम देखते हैं कि वो क्या होता है। For now we will talk about कि मैट्रिक्स किस तरीके से डिकम्पोज होता है, ठीक है। इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि हम ज्यादा डायमेंशन को फ्रॉम हाई डायमेंशनल डेटा हम लो डायमेंशंस में चले जाते हैं, जिससे क्या होता है, आप मेमोरी सेव करते हैं।
और आप रिसोर्सेज जो है ऑप्टिमाइज करते हैं। बेसिकली वही सारे फायदे जो आपके पीसीए के हैं, ठीक है। अब मैट्रिक्स क्या होते हैं, किस तरीके से देखे जाते हैं, इसके पीछे तो जाहिर बात है पूरे का पूरा मैथमेटिक्स का चैप्टर है जो ऑलरेडी हमने मैथमेटिक्स की सीरीज में भी अपलोड कर दिया, और मैं बार बार आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ कि प्लीज़ अगर आपने मैथमेटिक्स को बेसिकली समझना है तो बहुत आसान तरीके से हम वहाँ पे समझा रहे हैं। तकरीबन अस्सी के करीब तीन से पाँच मिनट के लेक्चर्स हो चुके हैं वहाँ पे ऑलरेडी अपलोड। तो अगर आप उसको रोजाना के पाँच सात मिनट भी लगाएं, यू कैन लर्न कि मैट्रिक्स किस तरीके से जमा होते हैं, तकसीम होते हैं, उनकी प्रोडक्ट क्या होती है, तीन मैट्रिक्स की प्रोडक्ट क्या होती है, दो की क्या होती है, मैट्रिक्स को Linear Algebra के थ्रू सिंगल वेक्टर में कैसे कन्वर्ट किया जाता है और वो कौन कौन सी चीजें देता है। दीज आर ऑल थिंग्स जो वहां पे अवेलेबल है, ठीक है। अब मैट्रिक्स फैक्टराइजेशन क्या होती है, पहले इस कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पे समझते हैं। मैट्रिक्स फैक्टराइजेशन मैंने आपको बताया जितना भी हाई डायमेंशन डेटा होगा उसके मैट्रिक के मैट्रिक्स जो है या उसका जो कालब है वो बहुत बड़ा बनता जाएगा। यानी कि स्क्वायर मैट्रिक्स क्या है, टू बाई टू, मतलब यहाँ पे ये स्क्वायर मैट्रिक्स है, ठीक है। अगर आप इसी तरीके से इसको बढ़ाते जाएंगे two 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 four three one two three two one nine, ये कितने बाय कितने का मैट्रिक्स है, ये वाला फोर बाय थ्री का। अगर किसी को बेसिक मैथमेटिक्स पता है, नहीं पता तो ऐसे गिनने से और ऐसे गिनने। तो अगर आप गौर करें तो हम डेटा फ्रेम को जब हम बता रहे होते हैं तो हम वहां पे क्या कह रहे होते हैं, डायमेंशंस उसकी क्या आप कैसे बताते हैं, रोज मल्टीप्लाइड कॉलम्स, ऐसे ही है। आप इसको थ्री बाय फोर भी बोल सकते हैं इफ यू से कि कॉलम पहले आ रहे हैं, इट्स इट्स अप टू यू। लेकिन ऑन दी अदर साइड अगर आपने कॉलम पहले लिखने हैं तो कॉलम लिखने, कॉलम बाय रोज बेसिकली ये चीज हम देख रहे हैं यहाँ पे। अगर मैट्रिक्स को हम डेटा फ्रेम को मैट्रिक्स में कन्वर्ट करें, हम just giving you an example कि किस तरीके से हमारे पास डायमेंशंस काउंट की जाती हैं। अगर ये हमारे पास कॉलम्स के नंबर बढ़ते जाएं और ये जो वैल्यूज इस तरीके से आ रही हैं ये बढ़ती जाएं, इसका मतलब हाई डायमेंशन डेटा हो जाएगा। जब हम इसको तोड़ेंगे लो डायमेंशन डेटा में तो हमारे पास दो किस्म की चीजें आएंगी। एक तो छोटे मैट्रिक्स, स्मॉल मैट्रिक्स, जारी बात है स्मॉल मिलके बड़ा बनाते हैं ना, मतलब ये अगर फोर बाय थ्री का है तो हम इसको ये भी कह सकते हैं कि टू बाय टू का एक है, ठीक है, और two by for example three by two का दूसरा है। अगर हम इन दोनों को मिलाएं, मल्टीप्लाई करें, तो हमारे पास कोई एक प्रोडक्ट बनती है एक बिगर मैट्रिक्स की, ठीक है।
तो इसका मतलब ये है कि जब हम इसको तोड़ेंगे तो बाकी हम वापस यही ले आएंगे ना चीजें, मतलब बड़े से छोटे की तरफ आएंगे। इसको ही डिकम्पोजिशन बोला जाता है। अगर बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू में देखें तो बड़े मॉलिक्यूल्स का छोटे मॉलिक्यूल्स में टूटना, उसको डिकम्पोजिशन बोलते हैं, ठीक है। जैसे यार एक सिंपल सी मिसाल देता हूं आपको। आप अगर कंपोस्टिंग का कॉन्सेप्ट आप जानते हैं कि कूड़ा जो ऑर्गेनिक है उसको एक जगह पे आप दबा दें तो वो बाद में राख बन जाता है, या इंसान जो है बड़ी सदियों पहले अगर जमीन में दफन हो तो बाद में सिर्फ हड्डियां बचती हैं, बाकी चीजें डिकम्पोज हो जाती हैं। सो what happens, आपका बड़े वाला मैट्रिक्स छोटे में डिकम्पोज हो रहा है। अब छोटे में डिकम्पोज करके अगर हमारे पास स्मॉल मैट्रिसेस बन रहे हैं या मैट्रिक्स बन रहे हैं, और इसी स्मॉल मैट्रिक्स को अगर हम लीनियर इक्वेशन के अंदर ले जाएं और उस लीनियर इक्वेशन को हम एक पॉइंट बोलें जहां से हम सारे के सारे मैट्रिक्स का वजन चेक कर सकते हैं, वेट चेक कर सकते हैं और उनकी डायरेक्शन चेक कर सकते हैं, जिसको हमने प्रिंसिपल कंपोनेंट बोला था पीसीए के अंदर, राइट। हमने पीसी बोला था ना इसको, यहां पे इस तरीके से हमने ड्रॉ किया था प्रिंसिपल कंपोनेंट, और फिर यहां पे इस तरीके से किया था, और इसको हम रोटेट करके समथिंग लाइक this ले आए थे, PC one and PC two, something like this, ठीक है। तो हमारे पास एक लाइन आ गई थी। बेसिकली मैंने आपको बताया था कि ये रोटेट होके इस तरीके से ये बनता है। हमने ये बनाया था, but it comes like this, कि आपका पूरा डेटा इसके ऊपर मौजूद है, उस डेटा की एक रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव लाइन हम ले आते हैं, ठीक है, जो पीसीए का हमारा फंक्शन था। अब SVD क्या करता है? SVD बड़ी डायमेंशन के डेटा को, यानी कि आपके पूरे डेटा फ्रेम को, फॉर एग्जांपल ये जो सारी डायमेंशंस बनी हुई हैं, किसी की डायरेक्शन किसी साइड पे जा रही है, किसी की किसी साइड पे जा रही है, किसी की किसी साइड पे जा रही है, ये इसकी बेस पे हमें eigen values and eigen vector calculate करके देता है, ठीक है। वही कॉन्सेप्ट जो हमने पीसी प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस के अंदर देखा था, और प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस के अंदर ही SVD यूज भी होता है, ठीक है। सो आप परेशान होने की जरूरत नहीं है कि SVD तो पीसी जैसा ही हुआ, असल में प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस के अंदर SVD टेक्निक यूज होती है, ठीक है। आइगन वेक्टर और आइगन वैल्यूज हम यहां से लेते हैं। आइगन वेक्टर्स को हमने बोला था पीसीस और वैल्यूज को हमने बोला था आइगन वैल्यूज को बोला था उनका हुजम कितना है, यानी कि उनका डिस्टेंस कितना है, ठीक है। अब ये दो चीजें ही तो हमें बताती हैं कि आपका एक लाइन के ऊपर पूरा डेटा किस तरीके से स्प्रेड कर रहा है, यानी कि बड़े मैट्रिक्स को छोटे मैट्रिक्स में तोड़ने के बाद आपके पास एक प्रॉपर आइगन वेक्टर आ जाता है, ठीक है। ये जो आइगन वेक्टर है ना, ये आपका प्रिंसिपल कंपोनेंट होता है, and this is the method to okay to reach this principal component, whatever you are doing is called singular value decomposition. यानी कि आप एक प्लेन प्रिंसिपल कंपोनेंट के ऊपर पूरे का पूरा डाटा ड्रॉ करके देखते हैं कि कौन सी डायरेक्शन किस साइड पे जा रही है, ठीक है।
अब इसके अंदर हमारे पास <clears throat> तीन कॉन्सेप्ट और आ जाते हैं। एक होता है लेटेंट वेरिएबल और ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स, ठीक है, इन दोनों को हम देखते हैं। पहले हम ऑर्थोगोनल मैट्रिसेस को देखते हैं कि ये क्या होते हैं, फिर लेटेंट वेरिएबल की तरफ जाते हैं, ठीक है। ये जो मेथड है ना तोड़ने का, ये पीछे इसके मैथमेटिक्स है, मैं आपको अभी बता देता हूँ वो क्या है, लेकिन कीप इन माइंड कि जब भी हम डिकम्पोज कर रहे हैं बड़े मैट्रिक्स को छोटे मैट्रिक्स के अंदर, हमारे पास दो मैट्रिक्स आ रहे हैं और एक तीसरी चीज आ रही है जिसको हम अभी देखने वाले हैं। ओके, <clears throat> ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स सिंपली यही चीज है कि जब आप SVD के अंदर इनपुट मैट्रिक्स को, यानी कि आपका डेटा को जब आप तोड़ते हैं तो आपके पास एक स्क्वेयर्ड मैट्रिक्स बन जाता है, मतलब यहाँ पे कोई वैल्यूज आके, ठीक है, और दूसरा भी एक स्क्वेयर्ड मैट्रिक्स बन जाता है इस तरीके से। मतलब ये कि आपका हाई डायमेंशन डेटा को दो स्क्वेयर्ड मैट्रिक्स के अंदर तोड़ते हैं जब आप, उन दो स्क्वेयर मैट्रिक्स को हम बोलते हैं ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। इसके बाद ही आगे काम जाता है ना, जो मैंने आपको यहाँ पे प्रोसीजर पूरा बताया, अगर आप गौर करें तो ज्यादा डायमेंशन वाले मैट्रिक्स को आपने स्क्वेयर में तोड़ना है, दो स्क्वेयर बनेंगे तो ये दोनों ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स हैं, यानी कि एक दूसरे को मिला के या इनकी फैक्टराइजेशन या इनकी जो प्रोडक्ट है वो हमारा पूरा डायमेंशन का डेटा बन रही थी। सिंपली मतलब ये कि हमने क्या किया, हमारे पास पूरा डेटा फ्रेम है, इनको कन्वर्ट किया दो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स के अंदर, like this and like this, ठीक हो गया। ये हमारा पूरा डेटा फ्रेम है। अब इससे अगला स्टेप क्या होगा हमारे पास, उसको हम अब देखते हैं। अब यहां पे आप जरा चेक कीजिएगा ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर क्या होता है, ये चेक कीजिएगा, और ये ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स के अंदर कैसे इंपोर्टेड है।
समझ आई है कुछ? चले मैं आपको समझा देता हूँ। अगर दो चीजें आपस में 90 का एंगल बना रही हूँ लाइक दिस, तो वो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स या ऑर्थोगोनल वेक्टर्स हैं, यूनिट वेक्टर्स। फॉर एग्जांपल कौन सी चीजें हमारे पास 90 का एंगल बना रही थी? पीसी वन आपका और पीसी टू, ऐसे ही है। तो इसका मतलब ये है कि जब हमने बड़े डेटा सेट को दो ऐसे पॉइंट ऑफ व्यू में तोड़ा जिनके पास सबसे ज्यादा वेरिएशन है उस डेटा सेट की, उन चीजों को हम ऑर्थोगोनल वेक्टर्स बोल रहे हैं या ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स बोल रहे हैं, ठीक है। अब होता क्या है इसके अंदर? इसके अंदर सिंपली यही होगा कि आपके पूरे डेटा की वेरिएशन इन दो चीजों में डिवाइड हो जाएगी, यानी कि पूरे के पूरे डेटा फ्रेम के हम पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो दरियाफ्त करते हैं बेस्ड ऑन हमारे पास जो सिंगल वैल्यू डिकम्पोजिशन है, ठीक है। और अगर हम प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस के अंदर जा रहे हैं, टेक्निक हमारे पास अगर प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस किया उसके अंदर अगर आप फैक्टराइजेशन यानी कि मैट्रिक्स को कन्वर्ट जब कर रहे हैं सिंगल वैल्यू डिकम्पोजिशन के थ्रू, तो वो पीसी वन पीसी टू के अंदर जो मेथड यूज हुआ है to convert to find a PC, वो हमारे पास SVD है। इसी तरीके से टू फाइंड अ पीसी हमारे पास और मेथड्स भी हो सकते हैं, ठीक है। अब आपने देखना है कि प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस के अंदर SVD के अलावा कौन से मेथड्स हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हमने पीसी फाइंड आउट किया था ना, एक ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू जहां से सब कुछ मिल जाए। एक तो तरीका उसका SVD के थ्रू है, इसके अलावा कौन से मेथड है to find a principal component? जी कोई बात नहीं, अपना टाइम लें आप लोग, क्योंकि ये ज़रा क्रिटिकल चीज़ें हैं और ये एक किस्म का हमारा टीम वर्क है जिसकी बेस पे हमने चलना है।
सिर्फ तीन चार लोग हैं जो रिप्लाई कर रहे हैं अभी। चलें खैर, मैं अभी आपको ना दो मेन डिफरेंसेस बताता हूँ कि SVD को सेपरेट टेक्निक क्यों कहा जाता है और पीसीए के अंदर भी आप इसे कैसे यूज कर सकते हैं। डायमेंशनैलिटी रिडक्शन ज्यादा फीचर से कम फीचर में आने का नाम है, राइट? ऐसा ही है जी। अगर मैं पीसीए की बात करूं, फॉर एग्जांपल मैं यहां पे लिखता हूं जी पीसीए वर्सेस SVD, अगर ऐसे बना लें, ठीक है। अब आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे मैं बताता हूँ, फिर आपको शायद ये क्लियर हो जाए चीज जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। पीसीए जो है इसके अंदर मेन चीज ये है कि आपको सबसे पहले डेटा को स्केल करना पड़ता है, ठीक है। समझ आ गई बात की?
सेकंड, आपने डेटा सेंटरिंग करनी होती है, यानी कि एक साइड पे एक मीन के डेटा उतना ही हो जितना लेफ्ट साइड पे, ठीक है, मीन से दोनों साइडों पे डेटा सेम हो, डिवाइडेड, उसको डेटा सेंटरिंग बोलते हैं। ये दो काम बहुत जरूरी हैं पीसीए से, पीसीए से रिलेटेड। जाहिर बात है इसी के अंदर आपका data normalization, scaling, standard scaler, standardization, सारा कुछ स्केलिंग के अंदर ही आ जाता है, ठीक है, आप इसी के अंदर उसको काउंट कर सकते हैं। बेसिक ऑपरेशन, इसके अंदर क्या होता है और इसके अंदर क्या होता है वो यही मैं आपको बताता हूँ अभी। अब यहाँ पे डेटा स्केल और सेंट्राइजेशन करने के बाद आप प्रिंसिपल कंपोनेंट को फाइंड आउट कर सकते हैं based on the covariance matrix, ठीक है, जो हमने कोवेरियंस का मैट्रिक्स बनाया था कि कौन सी चीजें आपस में किस तरीके से वेरी कर रही हैं, उससे भी हमने प्रिंसिपल कंपोनेंट फाइंड आउट किया था based on the covariance matrix, और हमने बताया था based on the covariance matrix. अब यहाँ पे पीसी वन आ रहा है और इससे हम देख सकते हैं कि ये चीजें इस तरीके से डिवाइड है, यहाँ पे पीसी टू आ रहा है, उसमें यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इस तरीके से चीजें डिवाइड है, ठीक है, PC one and PC two. अब रिजल्टिंग कंपोनेंट जो हमारे पास यहाँ पे पीसीए का आता है वो भी पीसी वन एंड पीसी टू है। यहाँ पे एक नई टेक्निक ये है कि कोवेरियंस मैट्रिक्स के अलावा अगर आप यहाँ पे SVD यूज कर लें, you can also utilize this thing after data scaling and data centering. वो क्या करता है, सिर्फ मैट्रिक्स को, मेन मैट्रिक्स को डिकम्पोज करके आपको दो कंपोनेंट दे देता है जहां से आपका डेटा आप देख सकते हैं इजीली। यहाँ पे अगर देखा जाए तो इसके अंदर आप सेपरेट टेक्निक के तौर पे भी इसे यूज कर सकते हैं। Without scaling and centering the data you can directly go other than covariance matrix, आप बेसिक डेटा का मैट्रिक्स जो है उसे डिकम्पोज कर लेते हैं, ठीक है। उसमें आप रिलेशनशिप भी देख सकते हैं if you want to see that, और अदर किस्म की जो भी आपकी कॉजेशन वगैरह उसको भी आप काउंट आउट कर सकते हैं यहाँ पे Singular Value Decomposition के अंदर। जाहिर बात है इन दोनों के अंदर जो इक्वेशंस हैं, मैथमेटिकल फॉर्मूले हैं, वो दोनों डिफरेंट हैं, लेकिन on the other side covariance matrix के बेस पे अगर आप प्रिंसिपल कंपोनेंट को देखते हैं that's another thing. SVD जो है वो इसी कोवेरियंस मैट्रिक्स पे भी आप लगा सकते हैं और पूरे पूरे डेटा पे भी लगा सकते हैं। ओके, दोनों का सेम यूज है and everything can be utilized. अगर आप यहाँ पे SVD यूज करते हैं तो इसको एम्बेडेड मेथड भी बोल सकते हैं फॉर डायमेंशनैलिटी रिडक्शन, ठीक है, it's up to do, up to you. And then हमारे पास जो एट the end हमारे पास कंपोनेंट बनते हैं, यहाँ पे भी दो कंपोनेंट बनेंगे। कंपोनेंट वन, इसको भी आप पीसी वन बोल सकते हैं या डायमेंशन वन बोल सकते हैं, यहाँ पे कंपोनेंट टू, ठीक है। लेकिन रिजल्ट दोनों के सेम नहीं आएंगे, दोनों में डिफरेंस होगा। ऐसा नहीं होगा कि दोनों के सेम रिजल्ट आने लग जाए। जाहिर बात है टेक्निक और कैलकुलेशन डिफरेंट है, एट the end आपने तो सिर्फ नाम लिखना है ना कोडिंग के अंदर, लेकिन दोनों में कैलकुलेशन इनकी डिफरेंट है। एक जो है आपका मैट्रिक्स को लेके उसको दो ऑर्थोगोनल वेक्टर्स में तोड़ रहा है और फिर उसको आगे लेके चल रहा है। यहाँ पे हमारे पास कोवेरियंस मैट्रिक्स को आगे लेके जाया जा रहा है, ठीक है। कोवेरियंस जो है वो रिलेशनशिप का मैट्रिक्स है, it's not about the whole data matrix. सही होगी बात। अब अगर इन दोनों को हम देखें तो फिर चूज कौन सा करना चाहिए हमें, ठीक है। जाहिर बात है वही जवाब, डिपेंड्स ऑन द डेटा, आपका डेटा किस तरीके से रिलेटेड है, सही है। और अक्सर औकात लोग पीसीए की तरफ ज्यादा जाते हैं, SVD की तरफ कम जाते हैं। उसकी रीजन ये है कि आप रिलेशनशिप को अगर देखेंगे तो आपको ज्यादा अंदाजा होगा कि कौन सा मैट्रिक कैसे चेंज हो रहा है। और दूसरी on top of that you are scaling the data, centering the data, and then you have a nice component over here, ठीक है, SVD की निस्बत। So this is more practical than the PCA, than SVD. PCA is more practical than SVD. अब कुछ लोग पीसीए और SVD को बिल्कुल सेम मानने लग जाते हैं, ऐसा नहीं है, माइंड में रखिएगा, ठीक है। SVD में आप बेसिकली सेम डेटा के मैट्रिक्स बना के तोड़ते हैं, यहाँ पे कोवेरिएशन को आप आगे तोड़ते हैं मैट्रिसेस के अंदर। समझ आ गई बात की? तो इन दो चीजों को याद रखिएगा। इसके अलावा काफी मेथड्स हैं, मैंने अभी आपको जो पहले एक छोटे सा बोला था कि आप चेक करें कौन कौन से मेथड्स हमारे पास हैं। इसमें इंडिपेंडेंट कंपोनेंट एनालिसिस भी आप स्पेशली सेपरेटली भी देख सकते हैं, इंक्रीमेंटल भी देख सकते हैं, इटरेटिव ऑप्टिमाइजेशन है, so on and so forth. There are many many methods out there to actually do what. अब आपको मैं बताता हूँ ये सब कुछ हम क्यों करते हैं। उसकी रीजन सिर्फ एम है, एक है। वो रीजन ये है जनाब कि आपने अपने बड़े मैट्रिक्स को या यानी कि ज्यादा डायमेंशन को एक या दो या तीन डायमेंशंस में लेके आना है, क्योंकि आप एक जगह पे तीन डायमेंशंस प्लॉट कर सकते हैं ऑन अ पेज या ऑन अ सॉफ्टवेयर, ठीक है। थ्री डायमेंशन के अंदर आप जा सकते हैं और यूजुअली इसको टू डायमेंशन बोला जाता है कि टू में ले आए, दैट्स इनफ। तो हमारा सारा काम इस मैट्रिक्स को तोड़ के Linear Algebra के थ्रू, ये सारा Linear Algebra इसके अंदर है, हमने पूरे मैट्रिक्स को तोड़ के ऐसी लाइन फाइंड आउट करनी होती है, ऐसा वेक्टर फाइंड आउट करना होता है कि उस वेक्टर को जब हम दूसरे से ड्रॉ करें, जिसको ऑर्थोगोनल यानी कि 90 डिग्री का एंगल यहाँ पे जो बन रहा है, इसके ऊपर जब हम ड्रॉ करें तो हमें पूरे का पूरा डेटा एक ही जगह पे नजर आए। ठीक हो गया। ये Linear Algebra की बात हो रही है, Linear Algebra की बेस पे होगा। अब रही इसकी इक्वेशंस की, मैथमेटिकल फॉर्मूलों की बात, तो उसकी डिटेल में मैं अब नहीं जा रहा। उसकी रीजन ये है कि यहाँ पे अगर हम अभी जाते हैं तो बिल्कुल मुझे मैट्रिक्स की बेसिस से स्टार्ट करना पड़ेगा कि मैट्रिक्स होता क्या and so on and so forth. Other than that मैंने अभी आपको एक लिंक सेंड किया है, उसके ऊपर बड़ा अच्छा आर्टिकल लिखा हुआ है बेस्ड ऑन दिस के प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस वर्सेस आपकी जो है वो पीसीए, इन दोनों में SVD और पीसीए, इन दोनों में क्या फर्क है, तो आप उसको रीड आउट कीजिएगा अगर आपने ज्यादा इसमें नॉलेज लेना। But on the other side हमारा मेन काम ये है कि SVD और पीसीए की बेस पे हम अपने जो फाइंड आउट कर सकें हमारे पास जो फीचर्स जो हैं कौन से सिलेक्ट करने। ठीक हो गया। एंड then.